पर भाषा सीखने में मातृभाषा का व्याघात है। ऑप्शन नंबर में आंशिक रूप से होता है, पूर्ण रूप से होता है, नहीं होता, होता है। राइट आंसर आपको बताना है। राइट आंसर इसका हो जाएगा। आप कमेंट करते रहिएगा। राइट आंसर इसका बताना है आपको। राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, होता है। नेक्स्ट वीडियो आती है हमारी, प्राथमिक स्तर पर बच्चों की घर की भाषा को अपनी भाषा में स्थान देना जरूरी है, क्योंकि घर की भाषा सरल होती है, बच्चे ने अभी पूर्णतः नहीं सीखा है, बच्चे की भाषाई पूंजी है, या फिर मानव स्वरूप के लिए। राइट आंसर आपको बताना है नीचे कमेंट बॉक्स में, और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि बच्चों की भाषाई पूंजी है। नेक्स्ट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, भाषा सीखने सिखाने के संदर्भ में गृह कार्य का उद्देश्य होता है। गृह कार्य का उद्देश्य होता है। ऑप्शन नंबर वन में दिखाता है सीखने को विस्तार देना, ऑप्शन नंबर दो अभिभावकों को प्रसन्न करना, ऑप्शन नंबर तीन बच्चों को स्वयं व्यस्त करना, ऑप्शन नंबर चार कॉपियां भरवाना। तो राइट आंसर आपको फिलिप करना है नीचे कमेंट बॉक्स में, और राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, यानी कि सीखने को विस्तार देना। ये सी टेट 2015 में भी आया हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हिंदी का। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, भाषा अर्जन के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? भाषा अर्जन के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? यह भी सी टेट 2015 में आया हुआ है। ऑप्शन नंबर वन में बताया गया है भाषा सीखना वह उद्देश्य होता है। ऑप्शन नंबर दो, समाज सांस्कृतिक परिवेश के अनुसार अर्थ ग्रहण करने की प्रतिक्रिया स्वाभाविक होती है। ऑप्शन नंबर तीन, भाषा अर्जन में बच्चों को बहुत अधिक प्रयास करना पड़ता है। ऑप्शन नंबर चार, भाषा अर्जन में किसी अन्य भाषा का व्याघात होता है। राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, समाज सांस्कृतिक परिवेश के अनुसार अर्थ ग्रहण की प्रक्रिया स्वाभाविक होती है। नेक्स्ट वीडियो आती है, प्रश्न आता है आपका, प्राथमिक स्तर पर भाषा सिखाने की सर्वश्रेष्ठ विधि है। प्राथमिक स्तर पर बच्चे को भाषा सिखाने की सर्वश्रेष्ठ विधि है। सी टेट 2014 में भी यह प्रश्न आया हुआ है। ऑप्शन नंबर में बताया गया है बच्चों के साथ कविता गाना, बच्चों के कहानी सुनाना, या फिर बच्चों को पाठ्य पुस्तक पर आधारित वीडियो कार्यक्रम दिखाना, या फिर बच्चों को भाषा का प्रयोग करने के विभिन्न अवसर देना। तो यहाँ पे प्रश्न नंबर पाँच का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, यानी कि बच्चों को भाषा का प्रयोग करके करने के विभिन्न अवसर देना, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका है आपकी स्क्रीन पर, प्राथमिक स्तर पर शिक्षा का माध्यम है। प्राथमिक स्तर पर शिक्षा का क्या माध्यम है? हिंदी होना चाहिए, अंग्रेजी होना चाहिए, उर्दू होना चाहिए, बच्चे की मातृभाषा होना चाहिए। कौन सा प्राथमिक स्तर होना चाहिए बच्चों के लिए, कौन सा जरूरी है? राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर चार, बच्चे की मातृभाषा होनी चाहिए तभी बच्चा सीख पाएगा उसके माध्यम, ना कि अंग्रेजी, ना कि हिंदी, ना कि उर्दू। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न आता है आपकी स्क्रीन पर, भाषा सीखने सिखाने के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो राइट आंसर आपको बताना है। चार ऑप्शन दिखाए गए हैं, वर्षन नंबर, ऑप्शन नंबर वन में बताए गए हैं, बच्चे स्कूल आने से पूर्व ही भाषाई पूंजी से लैंस होते हैं, यानी कि भाषा पूंजी से लैस होते हैं। नेक्स्ट पर कमेंट यहाँ पे दिखाया गया है, बच्चे स्कूल आकर ही भाषा सीखते हैं। नेक्स्ट तीसरे में बताया गया है, बच्चे अपने परिवार से ही भाषा सीखते हैं। चौथे में बताया गया है, बच्चे स्कूल में मानक भाषा का ही प्रयोग करते हैं। तो चार ऑप्शन यहाँ पे दिखाए गए हैं, राइट आंसर आपको क्लिक करना है। ऑप्शन नंबर सात का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, यानी कि बच्चे स्कूल आने से पूर्व ही भाषाई पूंजी से लैस होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आप यहाँ पे आता है, भाषा अर्जित करने की प्रक्रिया में किसका महत्व सर्वाधिक है? किसका महत्व सबसे अधिक है भाषा अर्जन अर्जित करने के लिए? ऑप्शन नंबर वन है भाषा कला का, भाषा प्रयोगशाला का, पाठ्य पुस्तक का और समाज का। राइट आंसर आपको फिलिप करना है कमेंट बॉक्स में, राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, यानी कि समाज का राइट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न आपका आपकी स्क्रीन पर, भाषा अर्जित करने में बायो वाइगोत्स्की ने किस पर सबसे अधिक बल दिया है? तो किस पे अधिक बल दिया है? ऑप्शन नंबर वन भाषा की पाठ्य पुस्तक पर, ऑप्शन नंबर दो समाज में होने वाली भाषा प्रयोगों पर, ऑप्शन नंबर तीन परिवार में बोले जाने वाली भाषा पर, ऑप्शन नंबर चार कक्षा में बोली जाने वाली भाषाओं पर। राइट आंसर आपको फिलिप करना है इसका ऑप्शन नंबर इसका राइट हो जाएगा प्रश्न नंबर नौ का ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि समाज में होने वाली भाषा प्रयोग पर इसका अधिक बल दिया है। कहानी, कविता, गीतों और नाटकों के माध्यम से बच्चे खालिस्तान। ऑप्शन नंबर वन केवल मूल्यों का अर्जन करते हैं। ऑप्शन नंबर दो केवल अपनी तर्क शक्ति का विकास करते हैं। ऑप्शन नंबर तीन अपनी सांस्कृतिक धरोहर से जुड़ते हैं। ऑप्शन नंबर चार केवल मनोरंजन प्राप्त करते हैं, केवल मनोरंजन प्राप्त करते हैं। तो राइट आंसर आपको बताना है कमेंट बॉक्स में, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी कि अपनी सांस्कृतिक धरोहर से जुड़ते हैं।
राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आता है हमारा, प्राथमिक स्तर पर बच्चों को भाषा सिखाने का सर्वोपारिक उद्देश्य है। प्राथमिक स्तर पर भाषा सिखाने का सर्वोपारिक उद्देश्य है। ऑप्शन नंबर वन, मुहावरे लोक्तियों का ज्ञान प्राप्त करना। ऑप्शन नंबर दो, कहानी कविताओं को दोहराने की कुशलता का विकास करना। ऑप्शन नंबर तीन, तेज प्रवाह के साथ पढ़ने की योग्यता का विकास करना। ऑप्शन नंबर चार, अपनी बात को दूसरों के समक्ष अभिव्यक्त करने की कुशलताओं का विकास करना। राइट आंसर आपको इसको फिलिप करना है कमेंट बॉक्स में। राइट आंसर इसको हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, यानी कि अपनी बात को दूसरों के समक्ष अभिव्यक्त करने की कुशलता का विकास करना। नेक्स्ट प्रश्न आता है आपकी स्क्रीन पर, भाषा एक के बच्चे अपने खालिस्तान एवं खालिस्तान से प्राप्त बोलचाल की भाषा के अनुभव को देखकर ही विद्यालय आते हैं, देखकर ही विद्यालय आते हैं। राइट आंसर आपको बताना है। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिखाए गए हैं। ऑप्शन नंबर वन, घर परिवार पड़ोसी, घर परिवार परिवेश, घर परिवार दोस्त व घर परिवार टीवी। तो आपको राइट आंसर बताने कमेंट बॉक्स में। राइट आंसर इसको हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी कि घर परिवार व परिवेश से बच्चे बोलचाल की भाषा का अनुभव करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आता है आपकी स्क्रीन पर, आप प्राथमिक स्तर पर भाषा सिखाने से तात्पर्य है। प्राथमिक स्तर पर भाषा सिखाने से तात्पर्य है। ऑप्शन नंबर वन, भाषा वैज्ञानिक तथा स्पष्ट करना। ऑप्शन नंबर दो, भाषा का व्याकरण सिखाना। ऑप्शन नंबर तीन, उच्चतर साहित्य पढ़ाना। ऑप्शन नंबर चार, भाषा का प्रयोग सिखाना। राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, यानी कि भाषा का प्रयोग सिखाना। नेक्स्ट प्रश्न आता है आपकी स्क्रीन पर, भाषा पाठ्य पुस्तक की भाषा। ऑप्शन नंबर वन, भाषिक बच्चों की घर व समुदाय की भाषा से मिलती जुलती होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर दो, तत्व प्रदान होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर तीन, तद्भव प्रदान होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर चार, अभी कठिन कठिन शब्दों से युक्त होनी चाहिए। राइट आंसर आपको फिलिप करना है कमेंट बॉक्स में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि बच्चों की घर व समुदाय की भाषा से मिलती जुलती होनी चाहिए, तभी बच्चा पाठ्य पुस्तक में सीख पाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आता है, सुलेख जब तक बच्चों के साथ बातचीत करती रहती है वह सुलेखा जब तक बच्चों के साथ बातचीत करती रहती है वह सदैव बच्चों की परीक्षा ले रही है। ऑप्शन नंबर दो, समय नष्ट कर रही है। ऑप्शन नंबर तीन, बच्चों को भाषा अर्जित करने के लिए परिवेश दे रही है। ऑप्शन नंबर चार, बच्चों को वाचाल बनाना चाहती है। राइट आंसर आपको फिलिप करना है प्रश्न नंबर पंद्रह का। कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है आप लोग। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, यानी कि बच्चों को भाषा अर्जित करने के लिए परिवेश दे रही है सुलेखा।
ये थे पंद्रह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के लिए। नेक्स्ट वीडियो जल्दी लेके आऊंगा, वीडियो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए सभी के साथ।